Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले कि सर कल का मार्केट कैसा रह सकता है और आज क्या होता हुआ दिखाई दिया। और देखो मैं बहुत बहुत बड़ी अपडेट्स आपने आपको देने वाला हूँ, ठीक है, पार्ट वन एंड पार्ट टू में जो आपको फोकस करनी है और करंट टाइम पे आपको स्टॉक को एक्युमुलेट करना है अगर नहीं है तो, ठीक है। चलिए फटाफट पॉइंट पे आ जाते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस कर लेते हैं। देखो बात समझो, जहां तक मुझे पता है यहाँ पे आज डाउ जोन्स बंद है, ठीक है, यहाँ पे अमरीकी बाजार बंद है, तो ज्यादा आपको मोमेंटम नहीं दिखाई देगी। और अगर आप एग्जिस्ट निफ्टी देखोगे तो अठारह छह सौ के आसपास है। अब देखो बात समझना, अठारह छह सौ ये है एग्जिस्ट का निफ्टी का फ्यूचर्स, जैसे कि आप यहां पे देख सकते हैं। ओके, आपको spot price and future price में डिफरेंस दिखाई देगा, ये बात गांठ बांध लेना। ऐसा नहीं कि यहां पे कल आपको अठारह छह सौ दिखाई दे निफ्टी, समझ रहे हो बात को। तो ये जो प्राइस आपको दिखाई दे रही है ये स्पॉट प्राइस है और ये है फ्यूचर प्राइस एडजस्ट की, आप बोल सकते हैं कि दिसंबर की फ्यूचर प्राइस निफ्टी की, समझ रहे हो बात को। अब पॉइंट पे आ जाते हैं। देखो अब सभी को पता है कि निफ्टी, माफ कीजिएगा, बैंक निफ्टी ने ऑल टाइम हाई लगाया और सेंसेक्स ने ऑल टाइम हाई लगाया है, जैसे कि आप यहां पे चेकआउट कर सकते हैं। देखो Sensex break many records today और सेंसेक्स यहां पे ऑल टाइम हाई लगाया है। आज देखोगे तो एफआई ने भी खरीदारी की है, ठीक है। लेकिन सबसे बड़ा एक क्वेश्चन आ जाता है कि सर भले सेंसेक्स हाई लगे लेकिन हमारे मिड कैप्स का क्या? सही बात है, डेफिनेटली अगर आप फोकस करोगे तो जो मिड कैप्स आपको दिखाई दे रहे हैं सिर्फ आधा परसेंट ऊपर है। यहां पे देखो, देखो 44 पॉइंट, ठीक है। लेकिन अगर निफ्टी देखोगे तो एक परसेंट ऊपर है, बैंक निफ्टी पॉइंट एटी परसेंट ऊपर है, पॉइंट एटी, ठीक है। तो मिड कैप्स में ज्यादा मोमेंटम नहीं है, ये है, समझ रहे हो बात को। तो अभी आपको क्या करना है, देखो सेक्टर में स्टॉक्स रोटेट हो रहे हैं, बैंकिंग सेक्टर, फिर आ, बीच में बहुत सारा मैंने आपको बहुत बार समझा दिया है, ठीक है। अभी ये समझना कि आईटी सेक्टर की बारी आनी स्टार्ट हो चुकी है, तो जितने भी आपके पास आईटी स्टॉक्स है एक्युमुलेशन करना स्टार्ट कर लेना है। मैं ऐसा तो पार्ट टू में समझाऊंगा, लेकिन आपको फोकस करना है अभी आईटी स्टॉक्स में बॉटम फिशिंग करना स्टार्ट कर लेना। बात है क्लियर? एंड हाँ, वन मोर थिंग, आपके बहुत जल्दी मिड कैप्स ऊपर जा सकते हैं, ये गांठ बांध लेना, ठीक है, पॉइंट क्लियर। चलिए फटाफट पॉइंट पे आ जाते हैं, निफ्टी बैंक निफ्टी के डिस्कशन कर लेते हैं। देखो अब, अब ध्यान में क्या रखना है, Nifty near all time high पे है और अगर आप देखोगे तो जो अभी की क्लोजिंग है आज की, ठीक है, वो ऑल टाइम हाई के नजदीक ही है, जैसे कि आप देख सकते हैं। देखो मैं मंथली चार्ट लाया हूं यहाँ पे, सी यहाँ पे, ठीक है, ऑलमोस्ट नियर यहाँ पे निफ्टी ऑल टाइम हाई के आसपास आपको दिखाई दे रहा है। एटीन फाइव सेवेंटी एट का कुछ यहाँ पे ऑल टाइम हाई था, अगर मैं गलत नहीं हूं तो, ठीक है ना। तो आप क्या ध्यान में क्या रखना है, ये ब्रेकआउट है। आज देखोगे तो यहाँ पे काफी बड़ी रेंज ब्रेक कर दी है, ये काफी तक पॉजिटिव है और वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट किया है। और IT stocks, Reliance, banking stocks, बहुत सारे फॉर्म ने यहाँ पे मदद की है, ठीक है। तो चांसेस है ये ब्रेकआउट सस्टेन रह सकता है। कल क्या कर सकते हैं, कल अगर निफ्टी स्टेबल ओपन होता है, अठारह पांच सौ तीस क्रॉस करता है तो निफ्टी अठारह छह सौ तक जाने की पॉसिबिलिटी रखता है।
समझ रहे हो बात को? तो आप देखोगे आर एस ए सिक्सटी वापस क्रॉस करता हुआ दिखाई दिया, Nifty MSD near by crossover है। चांसेस है कि यहाँ पे जैसे ही आज का हाई क्रॉस हुआ निफ्टी का, स्टेबल ओपन होने के बाद ऊपर जा सकता है। ठीक है, सेकंड पॉइंट ये हो जाता है कि अगर sir Nifty gap down open हो गया तो क्या करें। ओके, अब देखो जनरली मैं आपको बात बताना चाहूँगा रिटेल निवेशक को, हम लोग यहाँ पे जीरो टू हीरो में मैं आपको यहाँ पे देने वाला था शॉर्ट साइड पे हमारे व्हाट्सएप मेंबर्स को या आप सभी को, लेकिन हुआ क्या, एंड मोमेंटम पे जो मोमेंटम थी यहाँ पे पॉजिटिव साइड की, मोस्टली ये कन्वर्ट होती है डाउन साइड पे, ठीक है, सडनली तीन बजे शार्ट फॉल आता है। लेकिन हुआ क्या, यहाँ पे आप देखोगे तो एग्जैक्टली तीन बजे पॉजिटिव मोमेंटम आनी स्टार्ट हुई, ठीक है। आप ये समझ सकते हैं शायद ब्रेकआउट हो सकता है, ठीक है। तो कर क्या सकते हैं, अगर ये गैप डाउन ओपन हो गया, मान लो कुछ भी गैप डाउन ओपन हुआ तो अठारह चार सौ का सपोर्ट है, चांसेस है शायद इसको तोड़े ना, ओके। और अगर इसके नीचे गया तो फिर यहाँ पे ब्रेकडाउन वापस स्टार्ट हो सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए, अठारह तीन सौ बीस, अठारह तीन सौ तक जा सकता है। तो अठारह चार सौ कल के लिए एक सपोर्ट कंसिडर आप कर सकते हैं। अगर इसके पास आए तो छोटा सा स्टॉप लॉस रख सकते हैं अठारह तीन सौ साइड का, फोर्टी पॉइंट्स का यहाँ पे खरीदारी कर सकते हैं अठारह चार सौ पे, और टारगेट फिर से अठारह पाँच सौ, अठारह पाँच सौ चालीस, अठारह छह सौ तक की पॉसिबिलिटी दिखाई दे सकती है, ठीक है। अगर गैप अप ओपन हुआ तो क्या कर सकते हैं, तो अठारह छह सौ एक रेजिस्टेंस है, अगर गैप अप ओपन हुआ तो वेट कर लेना, फॉल के चांसेस नहीं है, लेकिन हाँ साइडवेज टू थोड़ा सा डाउन ट्रेंड हो सकता है, थोड़ा सा, अगर बहुत ज्यादा गैप अप ओपन हुआ तो की बात है, ठीक है। कुछ भी न्यूज आ गई फलाना ढिमकाना जो भी है, अगर ऐसा कुछ हुआ तो की बात है। अगर 20-30 पॉइंट गैप अप ओपन हुआ तो फिर कोई बात नहीं, तो फिर ट्रेंड पॉजिटिव रहने की पूरी पॉसिबिलिटी रखता है और वापस न्यू ऑल टाइम हाई पे जा सकता है निफ्टी। बात समझ रहे हो? ठीक है, तो ये सिनेरियो कल के हो जाते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी के। मोटा मोटा कल मार्केट में <clears throat> एक तेजी की पॉसिबिलिटी है, ठीक है। अब देखो बैंक निफ्टी, देखो bank Nifty all time high cross कर चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं last time all time high बनाया था अक्टूबर 21 को, 2021। अभी इस बार ये ब्रेकआउट कर चुका है। तो जैसे कि मैं हमेशा आपको बोलता हूं, जितना बड़ा कंसोलिडेशन, जितनी बड़ी रेंज कंसोलिडेशन की, उतने बड़े टारगेट। यानी कि आप ये समझो बत्तीस हजार बॉटम था, चालीस हजार टॉप था, तो आठ हजार की जो मोमेंटम है वो आ सकती है, यानी कि बैंक निफ्टी 48,000 तक की पॉसिबिलिटी रखता है ऊपर जाने के लिए पोजिशनली। मैं शॉर्ट में इंट्राडे की बात नहीं कर रहा हूं, मैं दो दिन की बात नहीं कर रहा हूं, मैं पोजिशनली बात कर रहा हूं, ठीक है। जो ये रेंज आपको दिखाई देती है, ये वाली रेंज, इतनी बड़ी मोमेंटम आपको प्लस साइड पे दिखाई दे सकती है, तो बैंक निफ्टी ऊपर जा सकता है। अब आप ये समझो कि अगर बैंक निफ्टी ऊपर जाएंगे तो कौन-कौन से बैंकिंग स्टॉक ऊपर जाएंगे, ये आप समझ सकते हैं, ठीक है। अब कल क्या कर सकते हैं सर, देखो अभी निफ्टी ने मोमेंटम नहीं की तो IT stocks फलाने ढिमकाने बहुत सारे स्टॉक्स मोमेंटम करना स्टार्ट कर सकते हैं, तो बैंकिंग शायद छोड़ के आप वापस निफ्टी में जा सकते हैं, समझ रहे हो बात को। तो अगर स्टिल बैंक निफ्टी में आपको ट्रेड करना है तो भी मैं आपको बोलूंगा कि 43,000 एक साइकोलॉजिकल लेवल था जिसने इसने ब्रेकआउट कर दिया है। आज का हाई क्रॉस करता है तो सेम मोमेंटम आप चेस कर सकते हैं। 43,300, 43,350 तक की मोमेंटम आपको कल दिखाई दे सकती है अगर ये ब्रेकआउट हुआ, आज का हाई वापस तोड़ा तो। ओके, अगर ये 43,000 के नीचे जाता है कल तो फिर थोड़ा टाइम स्पेंड करेगा ये नीचे, और अगर कल नेगेटिव क्लोजिंग आती है तो फिर यहाँ पे वापस शॉर्टिंग हम लोग कर सकते हैं। लेकिन 43,000 एक बेस बनता हुआ दिखाई दे सकता है कल, और इसके ऊपर सस्टेन करने की कल कोशिश कर सकता है बैंक निफ्टी। तो जो मैंने आपको स्ट्रेटेजी समझाई निफ्टी में, गैप डाउन में क्या करना है, स्टेबल में, गैप अप में और बहुत गैप अप में, वैसे ही स्ट्रेटेजी आप बैंक निफ्टी में यूज कर सकते हैं। बातें क्लियर? मोटा मोटा ये समझो 43,300 का ऊपर का एक रेजिस्टेंस है, 300, 350, 400 मैक्स, कल के लिए 400 मैक्स। बातें क्लियर? तो ये कल की स्ट्रेटेजी हो जानी चाहिए निफ्टी के अंदर। अब फटाफट बात कर लेते हैं यहाँ पे इंट्राडे स्टॉक्स के बारे में। देखो पहले तो बताना चाहूंगा, अगर फिर से आपको कुछ रिजोल्यूशन का इशू है तो एक बार चेक कर लेना। वीडियो जो है उस पर रिजोल्यूशन आता है यूट्यूब के अंदर, आप 720p कर सकते हो, तो 720p करोगे तो हो जाएगा सेटअप, ठीक है। आगे मैं ट्राई करूंगा यहाँ पे ये प्रॉपर जो इश्यूज है वो शॉर्ट आउट एक आध दिन में हो जाएगी। सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक है वो है इन्फोसिस। अब देखो इन्फोसिस वैसे मैं बीटीएसटी में आपको व्हाट्सएप टेलीग्राम में देने वाला था, लेकिन मुझे लग रहा था कि यहाँ पे भाई एक्सपायरी है तो शायद प्रॉफिट बुकिंग हो, लेकिन ये नहीं हुई, इसी की वजह से मैं मिस कर गया, वरना मैं आपको यहाँ पे इन्फोसिस का बीटीएसटी प्रोवाइड कर देता, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे देने वाला था 1620 के आसपास, अब ये 1636 का तो हाई बना दिया। अब अगर ये कल इसके ऊपर जाता है तो 1680 तक की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि मैंने देखा है इसके कॉल ऑप्शन में 80 तक जा सकता है। वैसे मैंने आपको यस्टरडे जो बीटीएस माफ कीजिएगा इंट्राडे दिए थे, इंडिगो रॉकेट बना था, अपोलो हॉस्पिटल वो भी रॉकेट बना था, ठीक है। तो मेरे काफी तक इंट्राडे वर्क कर रहे हैं। हालांकि मैंने Apollo hospital as a BTS किया था, मैंने एक परसेंट में प्रॉफिट बुक कर दिया और चला गया चार परसेंट, ठीक है। मैंने ऑप्शन लिया था और बहुत छोटा प्रॉफिट मिला था दो तीन हजार का, लेकिन मैं बहुत बड़ा प्रॉफिट मिस कर चुका था, ठीक है। अब इन्फोसिस में मोमेंटम हो सकते हैं, मुझे लग रहा है ये ब्रेकआउट कंटिन्यू रख सकता है। 1636 के ऊपर जाते ही स्टॉक में एंट्री पॉसिबल है फॉर वन परसेंट, वन परसेंट का स्टॉप लॉस, वन परसेंट तक के टारगेट, वन से एक से दो परसेंट के अप्रोक्सीमेटली, लेकिन लेवल टूटे तो ट्राई करना है, वरना नहीं। सेकेंड स्टॉक है H D F C life, MACD crossover है, आरएसआई बुलिश है, स्टॉक में वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट हुआ है। ये लास्ट मैंने जो इंडिगो को बोला था आपको इंट्राडे, वैसी मोमेंटम ये कर सकता है, लेकिन अगर की तो बहुत बड़ी पॉजिटिव है। इसके ऑप्शन चेन डेटा देखे हैं, फाइव एटी सिक्स हंड्रेड पे बहुत ज्यादा कॉल राइटिंग हुई है, चांसेस है फाइव एटी, फाइव एटी सिक्स हंड्रेड तक की पॉसिबिलिटी स्टॉक में दिखाई दे सकती है। तो जैसे ही 574 के ऊपर जाता है स्टॉक में ट्रेड किया जा सकता है, एक परसेंट का स्टॉप लॉस, एक से डेढ़ परसेंट तक के टारगेट।
ओके, इसको फोकस करना, वॉचलिस्ट पे रखना, कल मोमेंटम कर सकता है। तीसरा स्टॉक है वापस आईटी का, और बहुत पूछ रहे थे कि सर विप्रो को एवरेज करूं क्या बिग बुल स्टॉक पे, डेफिनेटली जल्दी आ जाएगा। ओके, और बिरला देखो आईटी स्टॉक्स में एवरेज करना अगर इंटरेस्टेड है स्टार्ट कर लेना, मेरे हिसाब से आईटी स्टॉक्स में मोमेंटम हो सकती है। लेकिन टाटा एलेक्सी बहुत टॉप पे है तो टाटा एलेक्सी को अवॉइड कर लेना, मैं पार्ट टू में डिस्कस करूंगा। लेकिन हाँ, आप आईटी स्टॉक्स में एवरेज या ऐड करना स्टार्ट कर सकते हैं। विप्रो करना है विप्रो कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से दूसरा आईटी स्टॉक देखिए ज्यादा बेटर रह सकता है। ठीक है, परसिस्टेंट की बात करें तो परसिस्टेंट में मोमेंटम हो सकती है, कल यहां से एक रेंज ब्रेक कर सकता है। आर एस ए सिक्सटी है, एम एस डी क्रॉसओवर नहीं है, लेकिन चांसेस से कर सकता है। और ये एक रेंज है, ठीक है, अगर ब्रेक हुई तो अच्छी ब्रेक हो सकती है। Thirty nine, three thousand nine hundred के ऊपर जाते ही स्टॉक में एक से डेढ़ परसेंट की मोमेंटम पॉसिबल हो सकती है, तो इसको फोकस करना। एंड चौथा स्टॉक है BPCL. देखो मैंने BPCL as a Diwali pick दिया था, बॉटम पे, एग्जैक्टली बॉटम पे दिया था, और ये बंदा ने ब्रेकआउट किया है देखो। ठीक है, तो मेरी चॉइस कैसी है, एग्जिट हुई ना मेरी चॉइस, एसएमएफ की चॉइस, इसको फोकस करना पोजीशन भी, लेकिन इंट्राडे करने के लिए करना है तो फिर 322 के ऊपर जाते ही स्टॉक में मोमेंटम हो सकती है। 325, 326 तक की टारगेट इसमें पॉसिबल है, इवन 328 के। इसको फोकस करना, वॉच लिस्ट पर रखना, बंदा मोमेंटम कर सकता है। क्लियर? तो कल के लिए चार इंट्राडे स्टॉक है, होप आपको चार चार इंट्राडे स्टॉक समझ में पसंद आए हैं। ओके, एंड देखो हमारे वीडियोस देखते रहिएगा, इंटरेस्ट है definitely new gold mine stocks मैं ट्राई करूंगा अच्छे क्वालिटी स्टॉक्स लाने की। और हाँ, पैनिक वाले स्टॉक्स मैं नहीं लाऊंगा क्योंकि बहुत सारे लोग पैनिक कर लेते हैं। क्लियर? और टेलीग्राम में नहीं है, जाके जुड़िएगा, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें, छोटी सी पेड मेंबरशिप है, डेफिनेटली जाके ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, बहुत सारे कॉल्स मैं यहाँ पे शेयर करता रहता हूँ, आपको इंटरेस्टेड है डेफिनेटली ट्राई कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।